सबसे फेवरेट तो ये रशियन ट्विस्ट है। सब्जी वगैरह बचे थे ना, वो मैं एक अलग बाउल में रख ले रही। रात को भी ढेरों सारे काम रहते हैं है तो उसको भी मैं यहाँ पर फोल्ड कर ले रही हूँ। मैं अपने फ्रेंड सर्कल में फिटनेस फ्रीक नाम से जानी जाती थी। ब्रेस्ट फीडिंग पर थी, मैंने उस चीज़ में कोई भी कमी नहीं किया। जैसे धूप आएगी वो सूख जाएगा। वेल, जैसा सोचा था बारिश होगी एंड फाइनली देखिए बारिश की बूंदें धरती पर उतर भी आई हैं। Hello everyone, welcome back to the channel. आप देख रहे हैं Vj's Wonderlife का एक और नया ब्लॉग। जैसा कि मैंने बताया था ये वाला ब्लॉग पिछले ब्लॉग का कंटिन्यूशन वाला पार्ट है। समायरा के एग्ज़ाम आने वाले हैं तो यहाँ पर ना मैं समायरा को कुछ स्टडी मटेरियल बनाकर दे रही हूँ। एंड देखिए क्योंकि अभी शाम का टाइम है ना, अभी तुरंत से मुझे एक्सरसाइज करने के लिए जाना है एंड एक्सरसाइज के बाद की तैयारी कर रही हूँ क्योंकि उसके तुरंत बाद ना इतने ज़ोरों से भूख लगती है। तो यहाँ पर ना मैं रात का डिनर यानी कि सलाद का तैयारी कर रही हूँ जो कि मैं और संजू दोनों लेने वाले हैं। सलाद बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बनाती हूँ। एक खीरा कट किया है, उसमें एक छोटा सा प्याज डाला है। प्याज ऑप्शनल है, आपको अगर पसंद है तो लीजिए, वरना इसको स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही एक मिर्ची और एक टमाटर भी इस सलाद में पड़ेगा। सलाद के पीसेस ना क्यूब क्यूब शेप में ही कट करती हूँ, ना ही ज़्यादा बड़ा ना ही ज़्यादा छोटा। जैसा कि पिछले ब्लॉग में आपने देखा होगा कि जो वेट है वो 69 हो चुका है, तो उसकी छोटी सी एक सेलिब्रेशन तो बनती है फ्रेंड्स। देखिए इतने दिनों से मैं अपने आप को कंट्रोल करके रख रही हूँ, कुछ भी नहीं खा रही हूँ, ना बाहर का खा रही हूँ। जंक फूड तो पूरी तरह से हमारे घर में बंद हो गया है और शुगर भी एकदम ज़ीरो हो गया है मेरे लाइफ में। मतलब चाय, बाहर से मिठाई और खीर बनना, हलवा बनना, ये टोटली घर में बंद है। मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है फ्रेंड्स कि घर में कुछ भी अच्छा नहीं बन रहा है। आई मीन मुझे जो भी मन करता है मैं खा लिया करती हूँ, लेकिन एक लिमिट मैं मेंटेन करती हूँ। और अगर सोचिए कभी लिमिटलेस कुछ खा भी लिया तो मेरे अंदर ये चीज़ काम करता है कि आज आधा घंटा एक्स्ट्रा मुझे पसीना बहाना है, यानी कि एक्सरसाइज करना है। तो देखिए आलू मैंने बॉईल किया था कुकर में, एक आलू ना मैं निकाल के एक छोटे से चॉप किए हुए प्याज में ना अच्छे से मैश कर ले रही हूँ। अभी इसी पटैटो में ना हम थोड़ा सा एवरेस्ट का जो पानी पूरी मसाला आता है ना, उसका जो ड्राई मसाला है वो ऐड करेंगे, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे एंड थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च भी मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ। बस फ्रेश धनिया और हरी मिर्च की कमी थी, लेकिन ज़्यादा तीखा हम बना नहीं सकते हैं एंड धनिया अभी मिलता नहीं है, तो इसी के साथ ही हमें काम चलाना पड़ रहा है। ओह, मैं तो बताना ही भूल गई कि आज बन क्या रहा है। आज हम सबका फेवरेट, हम इंडियन का सबका फेवरेट गोलगप्पे बनाने वाली हूँ। बाहर जाके खा नहीं सकते हैं तो सोचा क्यों ना घर पे ही बना लूँ।
सो देखिए, गोलगप्पों में डालने के लिए आलू का जो स्टफिंग है वो तो रेडी हो चुका है। अभी दो टाइप का यहाँ पर मैं पानी बना रही हूँ, एक पुदीना पानी बना रही हूँ और एक खजूरी मीठा पानी बना रही हूँ। लेकिन खजूरी मीठा पानी का देखिए जो मसाला है वो बहुत ही कम है, इससे काम बिल्कुल नहीं चलेगा। तो वो जो मीठा सा एंड टैंगी फ्लेवर देने के लिए मेरे पास जो सॉस था ना घर का, मैंने वो इसमें ऐड कर दिया। अच्छे से चला लिया एंड टेस्ट करके देखा तो ये शॉप में जो मीठा पानी मिलता है ना उससे भी ज़्यादा बढ़िया लग रहा था। तो दो टाइप के पानी बन चुके हैं। यहाँ पर जो बतासे हैं यानी कि गोलगप्पे के बतासे, वो भी मैंने रेडी करके रख दिया है। मोटिवेशन जो भी था वो मैंने किचन में रेडी करके रखा है। अभी इसी को देख देख के ना कुछ ज़्यादा देर तक मैं एक्सरसाइज करूँगी। एंड जैसा कि मैंने कहा था आज मैं बताने वाली हूँ कौन कौन से ईजी वो एक्सरसाइजेज़ हैं जो मैं घर में किया करती हूँ, जो कि करने में आपको अच्छा भी लगेगा, आपका वेट भी लूज़ होगा और जो कैलोरीज है वो भी बर्न होती रहेंगी। सो, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्रंचेस है जो कि पेट के मसल के ऊपर काम करते हैं एंड पेट में जो फैट जमा है ना उसके ऊपर ही काम करते हैं, उसको कम करने में काम करते हैं। कुछ एक्सरसाइज ऐसे हैं जिसके नाम मुझे शायद नहीं पता है, लेकिन कुछ इसी टाइप के एक्सरसाइज मैं करती हूँ। एक पर्टिकुलर टाइप का ये स्क्वाट है जो मैं किया करती हूँ। मुझे स्क्वाट करना वैसा उतना पसंद नहीं है, लेकिन अभी ना आदत सी बन गई है, नहीं करूँ तो एक्सरसाइज अधूरी लगती है। एंड डंबल पड़े रहते हैं संजू के, तो उसको उठाकर भी मैं एक्सरसाइज करना स्टार्ट करती हूँ। डंबल से आपके basically arm muscle and chest के ऊपर ये काम करता है। एंड देखिए यहाँ पर मैं एक्सरसाइजेस तो कर भी रही हूँ, लेकिन साथ साथ समायरा को जो भी स्टडीज़ में प्रॉब्लम आ रही है उसको भी ना सॉर्ट आउट करती जा रही हूँ।
ফার্স্ট সেকেন্ড মামা এটা ফার্স্ট পয়েন্ট এটা সেকেন্ড পয়েন্ট এরকম করে করো।
एंड और एक मेरा फेवरेट मतलब क्रंचेस ही है, ये एक टाइप का हाफ क्रंचेस बोलते हैं मेरे ख्याल से, ये बहुत फेवरेट है। एंड सबसे फेवरेट तो ये रशियन ट्विस्ट है, बहुत ही मुझे अच्छा लगता है ये परफॉर्म करने में। इसको करने के बाद पेट पे जो खिंचाव और दर्द फीलिंग होती है ना उस एरिया में, मतलब बताओ मत, लेकिन काम बहुत ज़्यादा कर रहा है ये मेरे ऊपर। एंड एक कॉमन ओपिनियन मैं आपसे जानना चाहती हूँ आप सभी फ्रेंड से कि मुझे तो ऐसा फील हो रहा है कि मेरा जो फेस का चबीनेस है ना वो थोड़ा सा रिड्यूस कर गया है। आपको भी अगर ऐसा फील हो रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, मुझे और थोड़ा सा ना मोटिवेशन मिल जाएगा। वेल, आर्म के जो मसल थे वो भी मुझे थोड़ा सा रिड्यूस नज़र आ रहे हैं। एंड देखिए कुछ इसी पोजीशन में ना मैं बैठी रहूँगी थोड़ा देर, सो that जितने भी पसीना निकलना होगा वो निकल जाएगा। एंड इसके तुरंत बाद ना मैं नहाने चली जाऊँगी। वेल, देखिए किचन में आ गई हूँ, कढ़ाई बिठा दिया है, थोड़ा सा रिफाइनर डाला है एंड एक एक करके जो गोलगप्पे के बतासे हैं उनको मैं फ्राई करती जा रही हूँ। संजू भी घर पे आ चुके हैं, वैसे आज उनका नाइट शिफ्ट है तो वो समायरा को भी थोड़ा सा ना स्टडीज़ में हेल्प कर रहे हैं। एंड मैं उन सब के लिए गरम गरम गोलगप्पे यहाँ पर रेडी कर रही हूँ। देखिए पानी तो मैंने दो टाइप का रेडी कर ही दिया था, ज़्यादा कुछ करना है नहीं। एंड पता है इसी को सोच सोच के ना मैंने कुछ एक्सरसाइज ज़्यादा देर तक कर दिया। आज गोलगप्पे खाने हैं, वो भी तेल में तले हुए, तो एक्सरसाइज तो करना ही पड़ेगा। वेल देखिए यहाँ पर फाइनली गोलगप्पे हमारे रेडी हो चुके हैं।
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.
I mean पहला भोग तो उसी को चढ़ना चाहिए जिसने ये सारे गोलगप्पे का प्रिपरेशन किया है, यानी कि मैं टेस्ट करके भी देख रही हूँ कि सब में नमक, पानी में मीठापन, खट्टापन सब कुछ ठीक ठाक है कि नहीं। एंड खाते ही ना मतलब कुछ देर तो बात करने जैसी हालात में ही मैं नहीं थी। सो, पूरा फैमिली ने मिलके मज़े से हमने गोलगप्पे खाए। एंड यहाँ पर देखिए संजू के साथ बैठ के मैंने थोड़ा सा सलाद वगैरह भी ले लिया था। तो देखिए एज अ डिनर हमारा जो गोलगप्पा एंड सलाद उसी से ही ना पेट भर गया था। तो यहाँ पर आज मैंने जो पनीर का सब्जी बनाया था वो थोड़ा सा बचा हुआ था, समायरा को खिलाने के लिए थोड़ा सा मैंने निकाल के ज़रूर रखा है। एंड यहाँ पर ना बर्तन मुझे निकालने थे वॉश करने के लिए, तो जितने भी सब्जी वगैरह बचे थे ना वो मैं एक अलग बाउल में रख ले रही हूँ। तो जो भी बचा हुआ सब्जी है वो कल काम आ जाएगा, बाहर तो रख सकते नहीं हैं, तो इसलिए मैंने ना ये सब सब्जी को फ्रिज में रख दिया। एंड आजकल क्योंकि कपड़े बहुत ज़्यादा ही निकलने लगे हैं, संजू भी एक्सरसाइज करते हैं, मैं भी करती हूँ, तो शाम के टाइम भी जो भी कपड़े हैं वो निकल जाते हैं। एंड आज बेडशीट भी निकला था, तो आज तो वॉशिंग के लिए कपड़े लगाने ही थे, तो लगे हाथ तो मैंने देखिए वॉशिंग मशीन में कपड़े भी चढ़ा दिए हैं वॉश होने के लिए। एंड एक माँ एंड हाउसवाइफ जितने भी थकी हुई है, लेकिन उसका ड्यूटी ना ट्वेंटी फोर इंटू सेवन तक चलता ही रहता है। रात के अभी साढ़े आठ बज रहे हैं, मैं यहाँ पर समायरा को देखिए उसके स्टडीज़ के लिए भी बिठा के रखा है। एंड क्योंकि आज बारिश हुई थी तो बाहर बेचारी खेलने भी नहीं जा पाई, तो सारा मतलब सारा शाम ही उसने स्टडी पे ही बिताया है। थोड़ी देर पेंटिंग वगैरह किया था उसने हालांकि। सो स्टडीज़ कराते हुए यहाँ पर देखिए राइस और थोड़ा सा पनीर का सब्जी भी मैं उसको खिला दे रही हूँ। एंड नौ बजे तक मेरी हालत ऐसी होती है कि मुझे बस सोने का ही मन करता है, कुछ और काम करने का बिल्कुल मन नहीं करता है। क्योंकि देखिए एक्सरसाइज करने के बाद ना बॉडी में थोड़ा सा थकान तो हो ही जाता है फ्रेंड्स। थोड़ा ठीक ठाक खाना पीना भी अगर हो जाता तो उतना भी कमी होता नहीं, लेकिन खाना भी मैं बहुत ही लाइट ले रही हूँ क्योंकि कुछ ऐसा ही करके मुझे weight loss अपना पहले तो कर लेना है। एक बार weight loss ठीक ठाक हो गया, मैं अपना जो गोल है वो अचीव कर लिया मैंने, उसके बाद खाना पीना मैं फिर से नॉर्मल पहले की तरह करना स्टार्ट करूँगी। लेकिन हाँ, मैंने सोचा है वॉकिंग या फिर एक्सरसाइज, ये दोनों चीज़ ना कंटिन्यू रहेगा जितना दिन भी मैं कर सकूँ। तो देखिए थकी तो हूँ लेकिन ये सब काम नहीं करूँगी तो मुझे सुबह उठ के घर में और अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि सुबह उठ के मुझे किचन में ही आना है सबसे पहले, एंड किचन मैसी हो तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ देखिए, जितने भी बर्तन थे रात के वो मैं वॉश कर चुकी हूँ।
एंड जैसा कि पिछले ब्लॉग में मैंने बताया था कि डिश वॉशर या फिर किचन क्लीनिंग स्प्रे से सिर्फ मैं रात के टाइम ही साफ़ करती हूँ, क्योंकि उसी से ना डीप क्लीनिंग जो होती है ना वो हो जाती है। तो वही कर रही हूँ, किचन क्लीनिंग स्प्रे से मैंने अच्छे से ना कुकटॉप को स्प्रे कर दिया है। प्लस पीछे का जो दीवार है जहाँ खाना छिटक छिटक के जाते रहता है उसको भी ना मैं सेम इसी स्प्रे से साफ़ कर लिया करती हूँ। आई मीन जो भी सोचता है कि एक हाउस वाइफ का सिर्फ दिन दिन का ही काम है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, रात को भी ढेरों सारे काम रहते हैं। याद से देखिए मैंने सिंक एरिया में थोड़ा सा ना स्प्रे कर दिया है सो that cockroach की दिक्कत ना रहे। वैसे यहाँ पर उतना ज़्यादा कॉकरोच है नहीं। अभी तक जो एक्सरसाइज वाला मैट है, योगा मैट, वो सूख चुका है तो उसको भी मैं यहाँ पर फोल्ड कर ले रही हूँ। एक्चुअली देखा जाए तो हम इंडियन हाउस वाइफ को ना अलग से जिम ज्वाइन करने की ना कोई ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं है weight loss करने की। अगर हमारा डाइट थोड़ा सा कंट्रोल में हो ना तो देखिए घर बैठे ना हम घर का ही जितना सारा काम करते हैं उसी से ना काफ़ी सारी कैलोरीज ऐसे ही बर्न हो जाती है। अगर मैं मेरी बात करूँ तो सर्जरी के पहले तक मेरा जो वेट था ना वो 64, 65 इसी के बीच में रहते थे, लेकिन सर्जरी के बाद जितना बॉडी को रेस्ट मिला मेरा जो वेट था ना वो बढ़ता चला गया। मैं अपने फ्रेंड सर्कल में फ़िटनेस फ्रीक नाम से जानी जाती थी, मुझे फ़िटनेस का इतना ज़्यादा था, मतलब मैं ऐसे इंसान हूँ ना फ्रेंड्स की, देखिए समायरा 10 महीने की थी तब मैंने जो मेरा प्रेगनेंसी वाला वेट था ना वो 6 महीने में 10 किलो कम कर लिया था, इतना एक्सरसाइज और डाइट कंट्रोल किया था। ब्रेस्ट फीडिंग पर थी, मैंने उस चीज़ में कोई भी कमी नहीं किया, लेकिन हाँ एक्सरसाइजेज एंड वॉक मैंने हमेशा कंटिन्यू रखा जिससे मेरा 10 किलो का वेट कम हो पाया था विद इन 6 मंथ। वेल देखिए फ्रेंड्स, आप लोग से इतना सब कुछ शेयर करके एंड बात करते करते मेरा घर का कितना सारा काम वो भी रात के टाइम का हो गया। क्लीनिंग, ऑर्गेनाइजेशन, कपड़े वॉश किए थे वो भी तार लगा के मैंने उस पर डाल दिए। अभी सुबह के टाइम जितने भी गीले रहेंगे ना मैं छत पे उसको डाल के आऊँगी, 2-3 घंटे में जैसे धूप आएगी वो सूख जाएगा। यहाँ पर बेड थोड़ा सा झाड़ ले रही हूँ मैं, जितने टाइम भी हम लोग सोने के लिए जाते हैं मैं याद से ना बेड झाड़ लेती हूँ, क्योंकि देखिए पैर में ना धूल वगैरह लग के, गंदगी वगैरह लग के ना बेड के ऊपर कुछ ना कुछ आ ही जाता है। तो उस चीज़ के लिए ना हमेशा जब भी हम लोग बेड पे जाते हैं अच्छे से बेड बनाते हैं। एंड देखिए एक बार अगर आपने बेड बना लिया, झाड़ के साफ़ कर लिया, उसके ऊपर इतना बढ़िया नींद आपको आने वाला है ना कि पूछो मत। एक फ्रेंड की रिक्वेस्ट थी कि दीदी अपना स्किन केयर हमारे साथ शेयर कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, गर्मी के कारण मैं वैसे तो कुछ लगा पा नहीं रही हूँ और आपको पता भी है कि मैं बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ करने वाले इंसानों में से नहीं हूँ। 2-4 चीज़ें रहते हैं मेरे पास, ज़्यादातर मुझे फेस पैक लगाना ही पसंद है। लेकिन हाँ, इस रूम में जब से एसी लग चुका है तब से ना स्किन, जब भी मैं इस रूम में स्पेंड करती हूँ टाइम, मेरा स्किन ना थोड़ा ड्राई सा हो जाता है। तो उस टाइम मैं याद से थोड़ा सा ना मॉइस्चराइज़ कर लेती हूँ स्किन को। एंड यहाँ देखिए सोने जाने से पहले सबसे पहला काम तो यही होता है मेरा कि अच्छे से ना हेयर ब्रश कर लो, क्योंकि मानसून का टाइम ही है अभी, तो बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है। ब्रश कर लेते हैं ना तो ब्रश में जितना भी हेयर रहता है उसको आप फेंक सकते हैं, नहीं तो आपको पूरा फ्लोर पे सिर्फ हेयर ही हेयर दिखता रहेगा। वेल यहाँ पर थोड़ा सा मैं मॉइस्चराइज़ कर ले रही हूँ। ये लैक्मे का पीच मिल्क मॉइस्चराइज़र है।
और इसके सिवा मैं और कुछ भी नहीं लगाती हूँ, कोई भी टोनर कुछ भी नहीं, ना नाइट मास्क वगैरह। पहले मैं कर लिया करती थी जब मौसम ठीक हुआ करता था, अभी तो गर्मी के कारण वो भी नहीं करती हूँ। दिन के टाइम थोड़ा बहुत मैं सनस्क्रीन लगा लिया करती हूँ और मुझे बेसिकली आपको पता है फेस पैक ही ज़्यादा पसंद है। थोड़ा सा मैंने लिप बाम लगाया यहाँ पर एंड मैं रेडी हो गई हूँ सोने के लिए। एंड क्योंकि सुबह जल्दी उठना होता है तो मैं कोशिश करती हूँ साढ़े नौ दस बजे के अंदर अंदर ना सो जाने के लिए। अभी फ़िलहाल साढ़े नौ बज रहे हैं, अभी मैं इतना जल्दी सोऊंगी नहीं। इस टाइम वो टाइम होता है कि मैं आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स के जवाब दे रही होती हूँ या फिर अपने घर वालों के साथ बातचीत कर रही होती हूँ।
সানি দেওল কেন বেনে বসে রয়েছিস? সানি দেওল বেনে কেন বসে রয়েছিস?
वेल friends, आज के vlog में तो कुछ इतना ही। I really hope आज का vlog भी आपने बहुत एंजॉय किया होगा। फिर मिलेंगे एक और नए vlog के साथ, तब तक के लिए bye, take care and thanks for watching.